Hello guys, welcome to our channel. और इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं MP gk से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो कि Vyapam के एग्जाम में पिछले एग्जामों में बार बार पूछे गए हैं। तो आइए सीखते हैं। यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, ग्वालियर के किले में तेली का जो मंदिर है वो द्रविड़ शैली में बनाया गया है। यह उत्तर भारत में बनाया गया कैसा मंदिर है? तो यह द्रविड़ शैली में बनाया गया एकमात्र मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्वालियर के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो महाराजा सूरज सेन ने करवाया था। और इस किले को किलों का मणि कहा जाता है, किलों का मणि भी इस किले को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भील जनजाति मध्य प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र में कहाँ पर निवास करती है? तो ये झाबुआ, अलीराजपुर और धार में निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झाबुआ में लगने वाला भगोरिया हाट भील जनजाति का क्या है? तो यह एक प्रमुख सांस्कृतिक उत्सव है। घोटुल प्रथा संबंधित है तो ये मुड़िया जनजाति से संबंधित है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये। घोटुल प्रथा किससे संबंधित है? तो ये मुड़िया जनजाति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुड़िया जनजाति है तो यह गोंड का एक उप विभाग है, यानी कि उपजाति है। ये जो मुड़िया है वो गोंड की उपजाति है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध मेहर माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह सतना की चित्रकूट पहाड़ी के ऊपर स्थित है और इसमें माँ शारदा की मूर्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था, महू के इंदौर में, है ना, यानी कि इंदौर के महू में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ इक्यानवे में। तो ये ईयर याद रखना है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झाबुआ की खाल खांडवी पंचायत के सरपंच वंदना बहादुर मेड़ा को यूएन महिला कैलेंडर के मई 2013 के पृष्ठ पर स्थान दिया गया है। नेक्स्ट है, पहली अत्याधुनिक जो वेधशाला है वारामिहिर, ये उज्जैन के कहाँ पर स्थित है? तो ये डोंगला नामक स्थान पर स्थित है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, राष्ट्रीय तकनीकी प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो यह भोपाल में है। राष्ट्रीय तकनीकी प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह भोपाल में स्थित है। वेद प्रताप वैदिक इंदौर निवासी, ये क्या है? तो ये एक ख्यात लेखक तथा राजनीतिक चिंतक है। जो वेद प्रताप वैदिक है ये इंदौर के रहने वाले एक लेखक है और एक राजनीतिक चिंतक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का पहला मानव मानव मल पर आधारित बायो विद्युत संग्रह संयंत्र कहाँ पर है? तो यह कुटकीपुरा बेरसिया भोपाल में स्थित है। प्रदेश का पहला जो मानव मल पर आधारित जो बायो विद्युत संयंत्र है, ये कुटकीपुरा बेरसिया भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूवैज्ञानिक दृष्टि से मध्य प्रदेश सर्वाधिक प्राचीनतम किस क्षेत्र का भाग है? तो गोंडवाना भू संहति का भूभाग है। जो हमारा मध्य प्रदेश है, वो भूवैज्ञानिक दृष्टि से गोंडवाना लैंड का भूभाग है। ठीक है, आईएमपी क्वेश्चन है, पूछा गया है Vyapam में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाकालेश्वर जो मंदिर है वो किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है। नोट बनाने का जो कारखाना है वो कहाँ पर स्थित है? तो नोट बनाने का कारखाना होशंगाबाद में है। जबकि जो करेंसी का छापखाना है, यानी कि करेंसी बनाने का जो कारखाना है या छापखाना वो कहाँ है? तो ये देवास में स्थित है। नेपा नगर का कारखाना है, तो जो नेपा नगर का कारखाना है वो अखबारी कागज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। नेपा नगर में अखबारी कागज बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपा नगर के जो कारखाना है नेपा नगर में, इसकी कुल उत्पादक क्षमता कितनी है? तो इसकी कुल उत्पादन क्षमता जो है वो पिचहत्तर हजार टन है। कितनी है? पिचहत्तर हजार टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमलाई का कागज कारखाना शहडोल जिले में कहाँ पर है? तो ये बिड़ला घराने के द्वारा स्थापित किया गया शहडोल में स्थित एक कारखाना है ना। किस घराने के द्वारा स्थापित किया गया ये पूछा है यहाँ पर, तो ये बिड़ला बिड़ला घराने के द्वारा स्थापित किया गया कारखाना था, अभी भी है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश की एकमात्र महिला मुख्य सचिव कौन है? तो ये निर्मला बुच है और इनको उन्नीस सौ इक्यानवे में महिला सचिव बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा निर्-, निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क की स्थापना की गई। तो भारत सरकार के द्वारा निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क की जो स्थापना है ये पीथमपुर धार में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साई का क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ है? साई यानी कि स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसका जो क्षेत्रीय कार्यालय है ये भोपाल में गोरागांव में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य योजना मंडल का गठन कब किया गया? तो 24 अक्टूबर 1972 को मध्य प्रदेश में योजना मंडल का गठन किया गया। राज्य योजना मंडल का गठन 24 अक्टूबर 1972 को किया गया। आईएमपी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पहला पर्यावरण न्यायालय है तो भोपाल में स्थापित है ये न्यायालय।
सर्वाधिक विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले में है? तो ये भोपाल में है, है ना। भोपाल ज़िले में प्रदेश में सबसे अधिक विश्वविद्यालय स्थापित है। नेक्स्ट है, थल सेना का जो सशस्त्र स्कूल है ये कहाँ पर है? तो थल सेना का सशस्त्र स्कूल जबलपुर में है, है ना। कहाँ पर है? जबलपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरसंचार अभियांत्रिकी सैनिक कॉलेज है, तो यह महू में है। दूरसंचार अभियांत्रिकी सैनिक कॉलेज महू में है। थल सेना शैक्षिक प्रशिक्षण कॉलेज व केंद्र कहाँ पर है? तो थल सेना का जो शैक्षिक प्रशिक्षण कॉलेज और केंद्र है वह पंचमढ़ी में है। कहाँ पर है? पंचमढ़ी में है। जबकि थल सेना का जो सशस्त्र स्कूल है यह कहाँ पर है? तो जबलपुर में है, है ना। और थल सेना शैक्षिक प्रशिक्षण कॉलेज व केंद्र पंचमढ़ी में है। नेक्स्ट है, पश्चिमी मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जबलपुर में है। पश्चिमी मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है ये कहाँ स्थित है? तो यह जबलपुर में स्थित है।